Hello, I welcome to SkGH Tech. So this video will solve these queries how to create Snapchat account. It means Snapchat account कैसे क्रिएट करें। तो सिंपली आपको करना क्या है, आपको Play Store से सबसे पहले Snapchat को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ टाइप करना है Snapchat, Snapchat. तो मैंने इसे डाउनलोड किया है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ दो ऑप्शन आ रहे हैं, Sign up and log in. अगर आपके पास पहले से ही अकाउंट है तो आप इसमें लॉगिन कर सकते हैं, और अगर आप अब हम हमारे पास अकाउंट नहीं है तो हम क्या करेंगे, इसे क्रिएट करेंगे। तो हम क्या करेंगे, Sign up पर क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे enable app permission to make sign up easy, तो हम यहाँ पे Continue पर क्लिक कर देंगे। परमिशन मांग रहा है, ये हमसे कॉन्टैक्ट्स की परमिशन मांग रहा है, तो आप हम इसे अलाउ कर देते हैं। आप चाहें तो डिसअलाउ भी कर सकते हैं, डोंट अलाउ भी कर सकते हैं। Allow Snapchat to make and manage phone call, तो अलाउ कर देते हैं हम। Allow Snapchat to send you notification, allow कर देते हैं। उसके बाद देखिए हमसे पूछे व्हाट्स योर नेम, तो हम यहाँ पे नाम डाल देते हैं हम। तो मैंने अपना नाम डाल दिया, तो ये मैंने नाम डाल दिया। उसके बाद क्या करेंगे, हम Continue पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद ये बर्थडे पूछ रहा है, तो यहाँ पे नीचे देखिए, नीचे यहाँ पे हम बर्थडे सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, बर्थडे सेलेक्ट कर लिया। चलिए हमने बर्थडे सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद देखिए हम क्या करेंगे, Continue पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए ये हमारा हो गया योर यूज़र नेम इज़, तो ये हमारा यूज़र नेम हो गया आनंद रिकॉर्ड। आप चाहें तो इसे चेंज माई यूज़र नेम, आप नेम चेंज भी कर सकते हैं। यूज़र नेम अगर आप चाहें तो यहाँ ऑप्शन आ रहा है चेंज माई यूज़र नेम, लेकिन मैं ऐसा ही रहने देता हूँ। अब हम क्या करें, Continue पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है, तो चलिए स्ट्रॉन्ग एक पासवर्ड बना लेता हूँ। तो गाइस हमने पासवर्ड बना लिया है, और मेक श्योर आपका जो पासवर्ड है इसमें जो देखिए इसमें जो पासवर्ड है वो एट कैरेक्टर का होना चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने पासवर्ड बना लिया है, पासवर्ड लुक्स गुड। हम क्या करेंगे, Continue पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए इसने ऑटोमेटिकली जो हमारा मोबाइल नंबर है और वो डिटेक्ट कर लिया है, लेकिन हम यहाँ से जो मोबाइल नंबर है वो चेंज कर देंगे। चलिए मैं मोबाइल नंबर चेंज कर लेता हूँ, क्योंकि ये नंबर मेरा बंद है, तो हम वो नंबर डाल दें जिस पे हमें अकाउंट क्रिएट करना है। चलिए हमने ये नंबर डाल दिया है जिस पे मुझे अकाउंट क्रिएट करना है, तो इस नंबर पे, और आप चाहें तो बी, आप चाहें तो ईमेल एड्रेस का भी यूज़ कर सकते हैं, use email address instead. Okay, तो यहाँ जो ऑप्शन आ रहा है यूज़ ईमेल एड्रेस, तो आप ईमेल एड्रेस से ही बना सकते हैं, लेकिन मैं मोबाइल नंबर का यूज़ करने वाला हूँ, ठीक है। अब फिर उसके बाद फिनिश पे हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए कंफर्म योर नंबर, तो ये देखिए उसने ऑटोमेटिकली सब कुछ डिटेक्ट कर लिया है, हमारे पास कोड आ गया है, तो हम इसे कैंसिल कर देते हैं। अब इसके बाद देखिए यहाँ से आप है ना, ये इसने ऐड फ्रेंड, ये जो हमारे कॉन्टैक्ट वगैरह रहते हैं इनमें अगर किसी ने Snapchat वगैरह यूज़ करता होगा, उनका बना हुआ होगा, तो ये उनकी आईडी आ जाएंगी, तो आप यहाँ से इन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, जो हमारे कॉन्टैक्ट में जो नंबर रहते हैं अगर वो Snapchat यूज़ करते हैं, वो चलाते होंगे तो फ़ोन में इंस्टॉल होगा, इसीलिए उनकी आईडी बनी हुई थी, इसलिए यहाँ पे नाम शो होने लगेंगे। तो ऐड सेवन फ्रेंड्स, तो चलिए हम ऐड कर लेते हैं।
और उसके बाद हम यहाँ पे ओके नीचे क्लिक करेंगे और देखिए क्रिएट your Bitmoji, तो हम इस पर Continue कर लेंगे। और यहाँ पे ये परमिशन मांग रहा है allow Snapchat to take picture and record video, तो हम इसे अलाउ कर देते हैं। और अभी हम अपनी प्रोफाइल फ़ोटो में, आप चाहें तो अपनी प्रोफाइल फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं अभी नहीं अपलोड कर रहा हूँ, मैं ये एमोजी ही लगा देता हूँ। और यहाँ ऊपर आ रहा है स्किप का ऑप्शन, तो हम स्किप पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद देखिए ये use Snapchat please allow access to your local storage Snapchat, तो हम चलिए इसे ऑन कर देते हैं। तो ये अलाउ हो गया। Snapchat रिकॉर्ड ऑडियो, तो इसे भी हम अलाउ कर। तो गाइस हमारा जो Snapchat अकाउंट है वो बन चुका है। अब आप देखिए यहाँ से जो चैट का ऑप्शन आ रहा है, तो हम यहाँ से चैट वगैरह कर सकते हैं। और यहाँ पे स्टोरेज का ऑप्शन आ रहा है, तो हम स्टोरेज वगैरह यहाँ से देख सकते हैं नीचे ही। और यहाँ स्पॉटलाइट का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से स्पॉटलाइट वगैरह ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा गाइस इसमें मैप का फीचर है, तो आप यहाँ से मैप इनेबल करके आप लोकेशन इनेबल कर सकते हैं। फिलहाल मैं स्किप कर देता हूँ। और ये चैट का ऑप्शन, और यहाँ पे देखिए इसके अलावा हम अगर यहाँ पे कैमरे पर जाते हैं तो यहाँ से ऊपर देखिए राइट साइड में सबसे ऊपर अगर हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो बैक कैमरा है, रियर कैमरा, वो ऑन हो जाए। ये थी जानकारी। I hope you like this video. Please subscribe my YouTube channel.